नमस्कार बच्चों, कक्षा 10, एक्सराइज 8.2, 2 का प्रश्ण 1, उसका चोथा भाग हम कर रहे हैं, जो की है, साइन 30 डिग्री प्लस 1045 डिग्री माइनस को सीकेंट 60 डिग्री बटा, सीकेंट 30 डिग्री प्लस कॉस 60 डिग्री प्लस कॉट 45 डिग्री, हमें इसका मान ग्यात करना है, तो आईए देखते हैं, यह हमने बीच वाला भाग की लाइन लगाई है, यह हमारे पास टेबल है बच्चों, इसमें हम वैल्यूज देखते रहेंगे, एक एक करके, ठीक है, आईए देखते हैं, सबसे पहले है, साइन 30, तो देखें, साइन 30 की जो वैल्यू है, वह है है, एक बटा दो, तो यहां गया, एक बटा दो, प्लस, 1045, 1045, जो की होता है, 1, माइनस, को सीकेंट 60, देखें, को सीकेंट 60, यह है, दो बटा रूट 3, दो बटा रूट 3, नीचे, सीकेंट 30, देखें, सीकेंट 30 है, दो बटा रूट 3, उसके बाद है, प्लस, कॉस 60 दिग्री, कॉस 60, जो की है, एक बटा दो, आगे है, प्लस, कॉट 45, और कॉट 45 की वैल्यू है, 1, अब हमें इसे हल करना है, तो देखें, हम कैसे हल करेंगे, यह बड़े वाला भाग आगया, उपर, इसके नीचे कुछ नहीं है, तो है, 1, 2, 1, और रूट 3 का, जो लगुत्तम आएगा, वह आएगा, दो रूट 3, दो रूट 3 को जब 2 से भाग करेंगे, तो 2 से 2 कट जाएगा, बाग की बचिगा रूट 3, रूट 3 उपर, एक से गुना होके, बन जाएगा, रूट 3, प्लस, प्लस, दो रूट 3 को जब एक से भाग करेंगे, तो हमारा पास आएगा, दो रूट 3, उसको एक से गुना कर दे कर जाएगा बाकी बचा 2 2 उपर 2 से गुना होके बन जाएगा माइनस 4 ये तो आया है उपर वाली रकम को हल करके इसी प्रकार हम नीचे भी हल करेंगे दिखे इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 रूट 3 और 2 और 1 काल गुत्तम फिर से बनेगा 2 रूट 3 2 रूट 3 को रूट 3 से भाग करेंगे तो हमार पास आएगा 2 2 को उपर 2 से गुना करेंगे तो हमें विलेगा 4 बीच में है प्लस प्लस 2 रूट 3 को जब 2 से भाग करेंगे तो 2 से 2 कट जाएगा बाकी बचा रूट 3 रूट 3 उपर एक से गुना होके बन जाएगा रूट 3 प्लस प्लस दो रूट 3 को एक से भाग करेंगे तो आएगा दो रूट 3 और उसे उपर एक से गुना कर देंगे तो हमें प्राप्त होगा दो रूट 3 अब हमें इसे आगे हल करना है आगे हल करने से पहले हम देखते हैं कि यहां हर में है 2 root 3 और यहां भी हर में है 2 root 3 यह दोनों आपस में कट जाएंगे अब हमारे पास यहां उपर बचिया root 3 plus 2 root 3 यानि की root 3 plus 2 root 3 यानि की 3 root 3 minus 4 बटा नीचे है 4 plus root 3 plus 2 root 3 हो गया 3 root 3 अब हमें लगुत्तम को सॉरी हर को परिमाई करन करना है क्योंकि हर से root अटाना है तो इसे 4 minus 3 root 3 दोनों के बीच में plus का निशान है तो यहां minus का निशान उपर लेंगे और minus का ही निशान नीचे भी लेंगे इसे बच जाएगा a plus b into a minus b जो की बराबर होता है a square minus b square के और उपर क्या हो जाएगा यह आपस में गुना हो जाएगे तो देखे यह है 3 root 3 minus 4 और यहां है 4 minus 3 root 3 तो देखे 3 root 3 जब 4 से गुना होगा तो यह बन जाएगा 12 root 3 4 जब minus 4 से गुना होगा तो बन जाएगा minus 16 उसके बाद minus 3 root 3 और 3 root 3 गुना होगा तो 3 तिया 9 और root 3 गुना root 3 तिया 9 तिया हो जाएगा 27 इस प्रकार से और minus into minus हो जाएगा plus 4 root 4 गुना 3 root 3 हो जाएगा 12 root 3 यह हमें प्राप्त होगा तो हमें जब यह प्राप्त होगा तो हमारे पास आ जाएगा देखे उत्तर 12 root 3 और 12 root 3 हो जाएगा 24 root 3 minus minus plus 27 और 16 बन जाएगा 43 sin minus का क्योंकि 2 नहीं minus की रख में है बटा नीचे हो जाएगा 4 का square 16 minus 3 का square होगा 9 गुना root 3 का square होगा 3 तो इसे हल करते हैं उपर एक संख्या root 3 वाली है दूसरी बिना root वाली तो यह ऐसे ही रहेगी और नीचे 9 तियास 23 और 16 minus 23 16 minus 23 हो जाएगा minus 11 यदि आप minus नीचे से हटाना चाहें तो यह है बन जाएगा उपर से minus कॉमर लेकर दोनों के साइन चेंज कर दो तो यह बन जाएगा 43 minus 24 root 3 बटा 11 यह minus कट गया उपर से दोनों के साइन चेंज हो गए तो यह हमारा उत्तर आ गया है जो कि इस प्रश्न को हमने हल करके निकाला है आशा करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न बहुत अच्छे से समझाया होगा थोड़ा सा मुश्किल जरूर लगेगा बच्चों लेकिन उसका हल यही है जहां से भी आपको यह प्रश्न मुश्किल लगे वीडियो को पीछे ले जाकर दुबारा देखे ना समझाये फिर दुबारा देखे फिर ना समझाये फिर दुबारा देखे वीडियो को बार बार देखे यह प्रश्न आपको जरूर समझ आएगा और इस प्रकार के यदि आप इस प्रशनावली के अन्य प्रशनों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे वहाँ पर आप बाकी प्रशनों के सोल्यूशन्स भी देख सकते हैं और अपनी नोटबुक्स में लिख सकते हैं धन्यवाद बच्चों